आज आज हम बात करने वाले हैं उस फाइटर जेट के बारे में जिसे इंडस वाइपर के नाम से जाना जाता है आज हम बात करेंगे एफ 16 ब्लॉक फिप्टी फिप्टी टू जो कि पाकिस्तान की एरफोर्स अर्सनेल में सबसे लीथिल और टेक्नोलोजिकली मोस्ट एडवांस फाइटर जेट माना जाता है तो जाहर है इस हम से ज्यादा तो इस फाइटर जेट के बारे में इंडियन एफ जानते होंगे उस एफ 16 के बारे में तो कुछ दिनों से मैं काफी हाइक देख रहा हूं इंडियन मीडिया और इंडियन यूट्यूब चैनल्स पे पाकिस्तानी एफ 16 फ्लीट को लेकर जो कि उसको स्ट्रॉग्लिंग फ्लीट का नाम दे रहे हैं तो ऐसा बिलकूर नहीं है तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे इस त्यारे की कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में उससे पहले हम बात करेंगे एफ 16 पाकिस्तान एफ 16 ब्लॉक 52 जो है और 50 और 52 यह पाकिस्तान को कब दिये गए तो बैसिकली जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान मोर देन 40 यह से एफ 16 को सक्सेस्फुली ऑपरेट कर रहा और लॉखिट मार्टन की लिस्ट में यह वन अफ दो मोस्ट फ्लाइंग आवर्स की लिस्ट में आता है पाकिस्तानी एफ्रोस के पाइलेट्स जो कि तीन लाग से ज्यादा आवर्स को एफ 16 में फ्लाई कर चुके हैं तो यह पाकिस्तान को अथारा एफ 16 ब्लॉक फिप्टी टू डिलिवर कर दिये गए जो के बाद अबाद बादर पे जो ऑपरेशन जर्वे अजब के दुरान जो ऑपरेशन जर्वे अजब चल रहा था उसमें उनको वाइटर रोड प्ले करने के लिए उनको जैकब अबाद में न प्लेशन है तो अब इनकी कुछ चुनिंदा स्पेसिकेशन की बात करते हैं सबसे पहले जो एफ 16 ब्लॉक फिफ्टी है उसमें जो क्रियू है वो वन है और जो एफ 16 ब्लॉक फिफ्टी टू है उसमें दो लोग दो पाइलिट्स के बैठने की जगा है क्योंकि ये फिप्ट वन टैन और एफ 16 ब्लॉक फिफ्टी टू जो कि डियूल स्टर फाइटर जेट उसमें एफ 100 फाइटर जेट लगा हुआ तो बेसिकली अगर मैं को नंबर्स के बगाएर इसका कंपैरिजन बताऊं तो जो ब्लॉक फिफ्टी टू के अंदर एफ 100 इंजिन है वो एफ 1 10 से ज इस चीज़ को मत्य नजर रखते हुए जो एफ 16 ब्लॉक ब्लॉक की सीरिज़ास में फिफ्टी टू फॉर्टी टू सिक्स्टी टू सैवंटी टू यह बॉंबर्स होते हैं में हैविली पावर्फुल इंजिन लगा जाते हैं क्योंकि इनको मुटेशन ज्यादा करी करना पीड़् माक वन पॉइंट टू तक जाती है तो बैसिकली अब फैरी रेंज यह बात कर लेते हैं तो फैरी रेंज वह रेंज होती है जहां जिस रेंज तक किलोमेटर माइल में कोई भी फाइटर जाट आपका सक्सेस्टुली हार्ष कंडिशन में अपरेट कर सकता है या उ 60,000 फीट है जो कि एक और्डिनरी और नॉर्मल है अब बात करते हैं वैपन्स की तो मामूली चेंज हैं वैपन में इतने की ज्यादा नहीं है लेकिन अप्ग्रेड है वैपन की वह एंवन टॉन्टी एम्रेम का सी सेवन वर्जन है जो कि अब तक का सबस्के अप्ग्रेड वर्जन है और इससे पहले जो ब्लॉक 52 से पहले जो एक्राफ्ट थे वो गाइडिड लेजर गाइडिड में नेशन गिराने के केपेबल नहीं थे लेकिन जो उसके बाद अप्ग्रेड हुई ब्लॉक 52 में तो यह अप्शन मौजूद है क कि आप लोग कोई एरफोर्स लेजर गाइडिड बॉंड गिरा सकते हैं तो यह बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है और बेसिकली जो भी एरफोर्स से करीदने जारी है उसकी टार्गेट एक्वरेश्ची में 100% इजाफा होगा साथी साथ इसके अंदर इलेक्रोनिक वार्फ को लगाया गया है जो कि इलेक्ट्रोनिक वार्फेर की फिल्ड में काफी इस जेट को मदद करेगी उसी के साथ इसके जो कंट्रोल की बात करते हैं तो कंट्रोल में होते हैं वह एनलोग की बजाए डिजिटल की तरफ शिफ्ट कर दिए गया है यानि के एलिवेशन स्केल व जो टार्गेटिंग पॉर्ड्र होते हैं के लान ट्रिंप पॉर्ण ग्रीन पॉर्ड और स्नाइपर पॉर्ड को यूज़ कर सकते हैं जो कह एक काफी लेवल एक्लाब्यार को टार्गेट एक्रिसी में एक्टी तु एक्टी फाइपकस in इसे के साथ तीu रेडर के अंदर ए होती decent range मानी जाती है और इवन जो ब्लॉक 60 है यूएई एर फोर्स में उसमें तो आपको IRST scanner भी मिल जाता है जो कि IRST का मतलब है infrared search and tracking system तो यह उन्होंने specifically अपनी demands के मताबिक Lockheed Martin ने लगा के दिया उनको और उनका जो aircraft है उसमें specifically AES से radar भी लगाया गया है जो अब किसी aircraft F-16 type aircraft में अभी तक नहीं इंट्रोडू ड्यूश किया गया तो नो डाउट UAE जैसा मुल्क इस चीज़ को handle कर सकते हैं उनके पास investment काफी है और उन्हाने बहुत फ्री उस पर ज्यादा से ज्यादा investment की जा रही है और आप एंड में बात करेंगे उस मिर्च मसाले वाले पार्ट की तो यह इंडियन ब्लॉक फिप्टी टू स्टेंडर्स के हैं तो यहां पर कोई हमारी स्ट्रगल नहीं कर रही बकॉल है इनके यह सारे जूटे दावे और एक परस्टनल एजेंडा है जो यह तमाम यूट्यूबर्स चला रहे हैं साथी साथ अगर यह भी बताता चलूं मैं इन्होंने एक औ सब्सक्राइड एक रिपेरर भी है हमारा पाकिस्तान एरोनार्टिकल कॉंप्लेक्स तो इसी बात पर इस वीडियो को खत्म करते हैं उम्हीद करता हूं कि आपको वीडियो बसंद आई होगी और जाने से पहले इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दें क्यूंकि अपनी न कि आपसे रिक्वेस्ट है कि इस तरह ना करें पबलिक को सही इंफॉर्मेशन दें तो इसके साथ वीडियो खत्म करते हैं लाइक कीजिए सब्स्राइब कीजिए और अपना फीडबैक कॉमेंट में जरूर दीजिए अल्लाहाफेज